नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, जैसे कि ANM case की कल सुनवाई होने जा रहे हैं। हाँ, आप लोग सही सुन रहे हैं, कल आप लोगों के केस की सुनवाई होने जा रहे हैं। क्या कुछ उसमें निर्णायक फैसला आने वाले हैं, किन कैंडिडेटों को अब बहाली में शामिल किए जाएंगे, इन सारी बातों पर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। जिस तरीके से कल आप लोगों की सुनवाई होंगे, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ने ये अपडेट दे दिए हैं और ये हम आपको सुप्रीम कोर्ट का ऑफिशियली वेबसाइट पर जाकर वहाँ से वहाँ से हम आपको केस की सारी डिटेल्स दिखाएंगे, जो कि कल के डेट में 26 जुलाई को आप लोगों की केस की सुनवाई होने जा रही है। तो आप सब तैयार हो जाइए, जो भी BTSC ANM के कैंडिडेट है, जो भी इंतज़ार कर रहे हैं अपने बहाली का, अपनी ज्वाइनिंग लेटर का, वो सारे कैंडिडेट तैयार हो जाइए। अब आप लोगों की जो आगे की प्रक्रिया है वो सुनवाई के बाद होंगे और किसका आगे की प्रोसेस में शामिल किया जाएगा वो भी हम आपको डिटेल्स में बताएंगे। फाइनली आप लोगों को फाइनल सुनवाई देखने को मिल सकते हैं। तो हम लोग चलते हैं ऑफिशियली जो नोटिस जारी किया गया है और आप लोगों को जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो अपडेट दिया गया है उस पर चलते हैं और वहाँ से जानते हैं कि क्या कुछ कल के डेट में और सीरियल नंबर क्या है, कल कब तक इसकी सुनवाई हो जाएंगे, उन सब बातों पर डिटेल्स में चर्चा करते हैं। जैसे कि हम लोग आ चुके हैं ऑफिशियली जो सुप्रीम कोर्ट के वेबसाइट है जहां पर नोटिस जारी किए गए हैं और वहां से हम लोग जानते हैं। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं कि कांति कुमारी वर्सेस अर्चना कुमारी और इसकी सुनवाई का जो डेट है वो दे दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रेजेंट लास्ट लिस्टेड ऑन छब्बीस सात दो हज़ार चौबीस, छब्बीस जुलाई को दिया गया है। कॉज लिस्टेड सीरियल नंबर की बात करें तो वो सोलह है, तो निश्चित रूप से कल के डेट में इसकी सुनवाई हो जाएंगे। तो ये एसएलपी अलग है, एक था सत बाईस सात सौ तीस वाला और ये है उनतीस जीरो ट्वेंटी, मतलब कि और बहुत सारा एसएलपी किए गए हैं, तो उसी में एक इसका सुनवाई होने जा रही है और ये कल के डेट में सुनवाई होंगे। इसके एडवोकेट की हम बात कर ले तो इसका एडवोकेट भी यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद और भी डिटेल्स यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं, मनीष कुमार सारन जी यहाँ पर पिटिशनर में दिए गए हैं और रीपिटिशनर में वही सब है जो कि जितने भी केसेज है उसका रीपिटिशनर में जो भी एसएलपी होते हैं रीपिटिशनर में वही सब एडवोकेट है, लेकिन पिटिशनर में अलग-अलग एडवोकेट भी है, इसमें आप देख सकते हैं। और कल इसकी आप लोगों को निर्णायक सुनवाई देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसमें सीरियल नंबर भी कम है, तो निश्चित रूप से कल इसकी सुनवाई होंगे। और आप लोग जैसे कि नीतीश जी ने ऐलान कर दिया है कि अब जो भी अभी फ़िलहाल बहाली आएंगे वो परमानेंट बहाली होंगे, इसलिए आप लोग अपनी तैयारी में लग जाइए और इस नंबर पर व्हाट्सअप करके कॉल करके क्लास में ऐड हो जाइए। इस नंबर नंबर दे रहे हैं आपको, इस नंबर में आप लोग ऐड हो जाइए। इस पर आपको BTSC ANM की रिगार्डिंग सूचना भी मिलते रहेंगे, क्लास भी मिलेगा, नोट्स भी मिलता रहेगा। तो इस नंबर पर seven zero five zero eight seven two nine nine six इस नंबर पर व्हाट्सअप करके और कॉल करके आप लोग ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। वहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन, क्लासेज और आपको जो भी पीडीएफ है वो सारा कुछ प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो निश्चित रूप से आप लोग ऐड हो जाइएगा जिसको भी 24 में जॉब चाहिए, क्योंकि BTSC ANM में जो कुछ होगा वो तो आपको पता चल ही जाएगा, लेकिन किसके पक्ष में जाएगा, क्या होगा, क्या वैकेंसी सही रहेगा या रद्द करके फिर से नया सिरा से लागू होगा, ये कोई नहीं जानता अभी। लेकिन नई बहाली आएगा ये सबको पता है, लेकिन वो टाइम आप जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है उसको मिस नहीं करिएगा, नहीं तो बाद में आपको पाँच साल तक पछताना पड़ेगा, क्योंकि पाँच साल बाद इलेक्शन होंगे तभी बहाली देखने को मिलेगा, बीच में आपको बहाली नहीं मिलेगा। और ये बहाली जो रुका हुआ है बीटीएससी वो भी इलेक्शन के लिए ही रुका हुआ है, समझ सकते हैं, क्योंकि इलेक्शन नज़दीक आने पर जो पार्टी होते हैं उनको उसका क्रेडिट भी मिल जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि अब सिचुएशन ही ऐसा है कि इलेक्शन टू इलेक्शन ही बहाली ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। तो इसलिए आप लोग प्रिपेयर हो जाइए, क्योंकि इलेक्शन है पच्चीस में, चौबीस में सारी बहालियाँ क्लियर कर देंगे। तो आप लोग निश्चित रूप से तैयार रहिए। इसकी इन्फॉर्मेशन जो कुछ भी होंगे वो आपको मिलता रहेगा। शाम में इसके रिगार्डिंग और भी कोई इन्फॉर्मेशन आते हैं तो वो भी हम आपको बताएंगे, और ये इसकी सुनवाई में क्या कुछ होंगे वो लाइव डैशबोर्ड के ज़रिए भी हम आपको बता देंगे। तो उसके लिए आप लोग को बिल्कुल भी चिंता नहीं करना है, आप लोग उस ग्रुप में जुड़ जाइए, आपको सारी इन्फॉर्मेशन, सारी जानकारियाँ मिलते रहते हैं। इसकी जानकारियाँ हमने ग्रुप में पहले ही दे चुके थे और वीडियो में हम आप लोगों को बता रहे हैं, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट जुड़ना चाहते हैं, जो भी एएनएम की जॉब लेना चाहते हैं, वो सारे कैंडिडेट ग्रुप में ज़रूर ऐड हो जाइएगा। Thank you.